जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में चैत्र नवरात्रि में रामनवमी जो है वो कब है, किस दिन है, संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हर वर्ष चैत माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को रामनवमी मनाई जाती है। तदनुसार साल 2024 में 17 अप्रैल को रामनवमी जो है वो मनाई जाएगी। शास्त्रों में निहित है कि चैत माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का अवतार हुआ था, अतः इस दिन रामनवमी मनाई जाती है। इस तिथि पर जगत जननी आदि शक्ति माँ दुर्गा की नौमी शक्ति माँ सिद्धिदात्री की भी पूजा अर्चना की जाती है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का जन्म मध्यम काल में हुआ था, अतः रामनवमी तिथि पर दोपहर के समय भगवान श्री राम की पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री राम की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में आ रहे संकट और दुख जो है वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाते हैं। साथ ही साथ प्रभु श्री राम का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। तो आइए जान लेते हैं रामनवमी की पूजा विधि और शुभ मुहूर्त जो है वो कब होने वाला है। तो शुभ मुहूर्त की अगर मैं बात करूं तो पंचांग के अनुसार चैत माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि 16 अप्रैल को दोपहर एक बज के तेईस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 17 अप्रैल को दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट पर समापन जो है वो हो रहा है। तो सनातन धर्म में उदया तिथि ही मान्य है, अतः 17 अप्रैल को ही रामनवमी जो है वो मनाई जाएगी। पूजा के समय की अगर मैं बात करूँ तो ज्योतिषी की माने तो रामनवमी तिथि पर सुबह ग्यारह बज के तीन मिनट से लेकर दोपहर एक बज के अड़तीस मिनट का जो समय है वो पूजा के लिए विशेष है। इस समय आप पूजा अर्चना जो है वो कर सकते हैं। वहीं पे अगर मैं दोपहर के शुभ मुहूर्त की बात करूं तो बारह बज के इक्कीस मिनट का जो मध्यम का जो समय है, आसान शब्दों में अगर कहें तो बारह बज के इक्कीस मिनट पर भगवान श्री राम का जन्म का जो समय है वो बताया गया है। अतः जो भी साधक है इस समय भगवान श्री राम की पूजा उपासना जो है वो कर सकते हैं। अगर मैं पूजन विधि के बारे में एक नज़र डालूं तो चैत माह के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सबसे पहले भगवान श्री राम और माता जानकी को प्रणाम करके दिन की शुरुआत करना चाहिए। फिर घर की साफ सफाई करें। घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्तों का तोरण लगाना चाहिए। साथ ही साथ रंगोली जो है वो बनानी चाहिए। इस दिन ध्वजा लगाया जाता है, अतः पूजा हेतु सारी तैयारी जो है वो की जाती है। इसके पश्चात मध्याह्न पूर्व गंगा जल युक्त पानी से स्नान करना चाहिए। इस समय अंजलि अंजलि में जल लेकर आचमन करें और व्रत का संकल्प करें। रामनवमी तिथि पर पीले रंग के नवीन वस्त्र जो हैं वो धारण किए जाते हैं। इसके बाद भगवान भास्कर को जल का अर्घ दें। तदुपरांत पूजा चौकी में लाल रंग या पीले रंग का वस्त्र बिछाकर राम परिवार की प्रतिमा स्थापित करें।
अब सबसे पहले आवाहन मंत्र का उच्चारण कर भगवान का ध्यान करें। इसके बाद विधि विधान से भगवान श्री राम और माता जानकी लक्ष्मण सहित हनुमान जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। पूजा के समय राम चालीसा और राम स्त्रोत का पाठ अवश्य रूप से करना चाहिए। अंत में आरती करके भगवान श्री राम से सुख और समृद्धि, साथ ही साथ धन में वृद्धि हेतु कामना करना चाहिए। पूजा पाठ समाप्त होने के बाद में आरती करके फलाहार जो है वो ज़रूर करना चाहिए। तो साल 2024 में जो रामनवमी है वो 17 अप्रैल को दिन बुधवार को मनाई जाएगी। आप लोग भी पूरी विधिवत तरीके से 17 अप्रैल को रामनवमी जो है वो मनाइए और अपनी समस्त समस्याओं को समाप्त करके भगवान श्री राम का आशीर्वाद प्राप्त कर लीजिए और माँ दुर्गा का आशीर्वाद जो है वो प्राप्त कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।